नमस्कार मित्रू, मेरी भाषा हिंदी भाषा परिवार में आप सभी का एक बर फिर से स्वागत है। MST 10 के पाठे क्रम में प्रेमचंद की कहानियों को शामिल किया गया है। प्रेमचंद की अने कहानिया हम पढ़ चुके हैं। आज की इस रंखला में हम पढ़ने वाले हैं प्रेमचंद जी की सूपरसिद कहानी समर्यात्रा। समर्यात्रा कहाने के लेखन तक आते आते प्रेमचंद जी की कहानी कला अत्यधिक विक्सित हो गई थी। प्रेमचन ने देश की प्राधिन्ता को अनुभव किया था। और गांधी जी के ऐ सहोग तथा सत्याग्रे रुपी हतियार से अत्यदिक प्रभावित हुए थे। सत्य अहिंसा ऐ परिग्रे आधी की सिक्षा तो उन्होंने टोल्स्टोई से ग्रहन कर ली थी। जून 1908 हिश् उनकी राष्टिय चेतना से युक्त प्रथम उर्दू कहानी संग्रे सोजे वतन को जब ततकालिन सरकार ने जब्त कर लिया था। तभी से प्रेमचन सरकारी नोकरी में स्वम को ऐसहज पा रहे थे। आखिर गांधी जी के विचारों से प्रभावित होकर 15 फरवरी 1921 को सरक कारी नोकरी से उन्होंने परित्या कर दिया। गांधी जी की सत्याग्रे से प्रेमचन्द के साथ ही जैनेंदर जैसे रचनाकार भी गहराई से प्रभावित हुए थे। और समर्यात्रा इसी प्रभाव का प्रथम चरण हम कह सकते हैं। इस कहानी में पिचेतर साल की बुढिया नोहोरी भी अपना सर्वस्व छोड़कर इन सत्याग्रियों के साथ चल पड़ती है। कहानी की इतनी सी कथावस्तु को प्रेमचन्द ने अपनी सरजनात्मक प्रतिभा के आधार पर विशिष्ट रंग प्रधान किया है। और ये क कहानी उनकी सूपरसित कहानियों में शामिल है। आईए देखते हैं इस कहानी में किस तरह की समर्यात्रा कवर्णन किया गया है। किस तरह से गाउं के लोग अपने करतवे बोध का एहसास करके सत्याग्रह में शामिल होते हैं। इस पूरी कहानी का वाचन करते हैं और कथा वस्तू को समझने का प्रियास करते हैं। दूद और दही के दो मटके अहिराने में बटोर कर रख गया है। अमारो देख रही है और पच्टा रही है। लेकिन वे सब कुछ विधाता ने हर लिया। ने जन रहे अब उनके नामों को रोने के लिए वही बाकी थी। आखों से सूझता ने था। कानों से सुनाई ने देता था। जगे से हिलना मुश्किल था। किसी तरह जिंदगी के दिन पूरे कर रही थी। और उधर कोदई के भाग उदे हो गए थे। अब चारो और से कोदई की पूछ थी। पहुच थी। आज जलसा भी कोदई के द्वार पर हो रहा है। नोहरी को अब कौन पूछेगा। ये सोचकर उसका मनस्वी हिर्दय मानो किसी पत्थर से कुचल उठा। हाई! मगर भगवान ने उसे इस तरह अपंग ने कर दिया होता तो आज जोपडे को लेपती, द्वार पर बाजे बजवाती, कढ़ाव चढ़ा देती, पूडिया बनवाती और जब तक लोग खा चुके होते तो अंजली भर रुपए उनको भेट कर देती। उसे वे दिन याद आया जब वे अपने बूढे पती को लेकर यहां से 20 कोस महात्मा के दर्शन करने गई थी। महात्मा यानिकी महात्मा गांधी। वे उत्सा, वे सात्विक प्रेम, वे शृधा, आज उसके हिर्दे में आकाश के मटियाले मेगों की भाती उमडने लगी। कोदई ने आकर पोपले मूँ से कहा भाबी, आज महात्मा जी का जथ्था आ रहा है। तुम्हें भी कुछ देना है। नोहरी ने चोधरी को कटार भरी हुई आँखों से देखा। निर्दई मुझे जलाने आया है। मुझे नीचा दिखाना चाहता है। जैसे आकाश पर चड़ कर बोली। मुझे जो कुछ देना है, वे उनी लोगों को दूँगी। तुम्हें क्यों दिखाऊं। कोदई ने मुस्क्रा कर कहा। हम किसी से कहेंगे नहीं। सच कहते हैं भावी, निकालो वे पुरानी हंडी। अब किस दिन के लिए रखे हुए हो। किसी ने कुछ नहीं दिया। गाउं की लाज कैसे रहीगी। नहुरी ने कठोर दीनता के भाव से कहा, जले पर नमक ने छुड़को, देवर जी, भगवान ने दिया होता, तो तुम्हें कहना पड़ता, इसी द्वार पर एक दिन साधू संत, जोगी जत्ती, हाकिम सुआ, सभी आते थे, मगर सब दिन बराबर नहीं जाते, कोदई लज्जित हो गया, उसके मूँ की जुरिया मानो रेंगने लगी, बोला, तुम तो हसी हसी में बिगड़ जाती हो भावी, मैंने तो इसले कहा था, कि पीछी से तुम ये ने कहने लगो, मुझसे तो किसे ने कुछ कहा ही नहीं, ये कहता हुआ वे चला गया, नहरी वहीं बैठी उसकी और ताकती रही, उसका वे व्यंग सर्प की भाती उसके सामने बैठा हुआ मालूम होता था, नहरी अभी बैठी हुई थी कि शोर मचा, जथा आ गया, पस्चिम में गर्द उड़ती हुई नजर आ रही थी, मानो पिर्थवी उन यात्रियों के स्वागत में अपने राज रतनों की वर्शा कर रही हो, गाउं की सब इस्त्री पुरुष सब काम छोड़ कर उनका अभिवादन करने चले, एक शण में तिरंगी पता का हवा में फैराती दिखाई दी, मानो सवराज्य उचे आस्मान पर बैठा हुआ सबको आशिरवाद दे रहा है, इस्त्रिया मंगल गान करने लगी, जरा देर में यात्रियों का दल साफ नजराने लगा, दो-दो आद्मियों की कतारे थी, हरे की देह पर खदर का कुर्ता था, सिर पर गांधी टोपी, बगल में थैला लटकता हुआ, दोनों हाथ खाली, मानो सवराज्य का आलिंगन करने को तयार हो, फिर उनका कंठ स्वर सुनाई देने लगा, उनकी मरदाने गलों से एक कोमी तराना निकल रहा था, गर्म, गहरा, दिलों में स्फूर्ती डालने वाला, एक दिन वह था कि हम सारे जहां में फर्द थे, एक दिन यहे है कि हमसा बेहया कोई नहीं, एक दिन वहे था कि अपनी शान पर देते थे जान, एक दिन यहे है कि हमसा बेहया कोई नहीं गाम वालों ने कई कदम आगी बढ़कर यात्रियों का स्वागत किया बेचारों की सिरों पर धूल जमी हुई थी, होट सूखे हुए, चहरे समलाई, पर आँखों में जैसे आजादी की जोती चमक रही थी इस्त्रिया गा रही थी, बालक उचल रहे थी, और पुरुष अपने अंगोचों से यात्रियों को हवा कर रहे थी इस समारों में नोहरी की और किसी का ध्यान ने गया, वे अपनी लठिया पकड़े सब के पीछे सजीव आशिरवाद बनी खड़ी थी, उसकी आँखे डबडबाई हुई थी, मुक से गोरव की ऐसी जलक आ रही थी, मानो वे कोई रानी है, मानो ये सारा गाव उसका है, वे स जीरती हुई यात्रियों के सामने आखड़ी हुई, जैसे लाठी के साथ ही उसने बढ़ापे और दुख के बोज को फेक दिया हुँ, वे है एक पल अनुरक तांखों से आजादी के सैनिकों के और ताकती रही, मानो उनकी शक्ती को अपने अंदर भर रही हो, तब वे जैसे कोई सुन्दरी, नव योवना, प्रेम और उल्लास के मद से विहल होकर नाचे, लोग दो-दो-चार-चार कदम पीछे हट गए, छोटा सा आंगन बन गया और उस आंगन में वे बुढिया अपना अतीत निर्ते कोशल दिखाने लगी, इस एलोकिक आनंद के रेले में वे अपना दुख, संताप, सब भूल गई, उसके जीर्ण अंगों में जहां सदा वायू का प्रकोप रहता था, वहां ने जाने इतनी चपलता, इतनी लचक, इतनी फुर्ती कहां से आ गई थी, पहले कुछ देर तो लोग मजाक में उसकी और ताकते रहे, जैसे बालक अंदर का नाच देखते हैं, फिर अनुराग से इस पावन प्रभा ने सभी को मतवाला कर दिया, उन्हें ऐसा जान पड़ा कि सारी प्रकरती एक विराट व्यापक निर्ते की गोद में खेल रही है, कोदई ने कहा, बस करो भाबी, बस करो, नहरी ने थिरकते वे कहा, इन वीरों को देखकर भी तुम्हारी चाती नहीं फूलती, हमारा ही दुख दर्द हरने के लिए तो इन्होंने ये परंठाना है, इन्ही हाथों से हाकिमों की बेगार बजाई है, इन्ही कामों से उनकी गालियां और घुडकियां सुनी है, अब तो उस जोर जुल्म का है, कभी नेंद भर सोय हो, जिस खेत का लगान तीन रुपए देते थे, अब उसी के नो दस देते हो, क्या धर्ती सोना उगलेगी, काम करते करते छाती फट गई, हमी है कि इतना सहकर भी जीते हैं, दूसरा होता तो या तो मार डालता या मर जाता, धन्ने है महात्मा और उन हिर्दे खिल उठे, प्रेम की डूबी हुई ध्वनी निकली, एक दिन था की पारस थी यहां की सर जमेन, एक दिन यहे है कि यो बे दस्ता तोपा कोई नहीं, कोदई के द्वार पर मसाले जल रही थी, कई गाउं के आदमी जमा हो गए थे, यात्रियों के भोजन कर लेने के बाद सभा शुरू ही, दल के नायक ने खड़े होकर कहा, भाईयो, आपने आज हम लोगों का जो आदर सत्कार किया है, उससे हमें ये आशा हो रही है, कि हमारी बेडिया जल्द ही कट जाएंगी, मैंने पूरव और पस्चिम के बहुत से देशों को देखा है, और मैं तजर से कहता हूँ, कि आप में जो सरलता, जो इमानदारी, जो श्रम और धर्म बुद्धी है, वे संसार के और किसी देश में नहीं, मैं तो यही कहूंगा, कि आप मनुष्य नहीं देवता हैं, आपको भोग विलास से मतलब नहीं, नशा पानी से मतलब नहीं, अपना काम करना औ और अपनी दशा पर संतोश रखना, यह आपका आदर्श है, लेकिन आपका यही देवत्व, आपका यही सीधापन, आपके हक में घातक हो रहा है, बुरा निमानिएगा, आप लोगी संसार में रहने के योग्य नहीं, आपको तो स्वर्ग में कोई स्थान पाना चाहिए थ खेतों का लगान बरसाती नाले की तरह बढ़ता जाता है, आप चूतक नहीं करते, अमले और एहलकार आपको नोचते रहते हैं, आप जबान नहीं इलाते, इसका यह नतीजा हो रहा है कि आपको लोग दोनों हाथों से लूट रहे हैं, पर आपको खबर नहीं, आपके हाथ सबी रोजगार छिनते जाते हैं, आपका सर्वनाश हो रहा है, पर आप आँखे खोल कर नहीं देखते, पहले लाखो भाई सूत कात कर, कपड़े बुनकर गुजर करते थे, अब सब कपड़ा विदेश से आता है, पहले लाखो आदमी यही नमक बनाते थे, अब नमक बाहर से आता है, यहाँ नमक बनाना जुर्म है, आपके देश में इतना नमक है कि सारे संसार का 200 साल तक उससे काम चल सकता है, पर आप 7 करोड रुपे सिर्फ नमक के लिए देते हैं, आपके उसरों में, जीलों में नमक भरा पड़ा है, आप उसे चू नहीं सकते, शायद कुछ जिनों में आपकी कुओं पर भी महसूल लग जाए, क्या आप अब भी ये अन्याई सहते रहेंगे, एक अवाज आई, हम किस लायक हैं, नायक, यही तो आपका भ्रहम है, आप ही की गर्दन पर इतना बड़ा राज्य थमा हुआ है, आप ही इन बड़ी बड़ी फोजों, इ जो आदमी अपनी रक्षा नहीं कर सकता, वे सदेव, स्वार्थी और अन्याई आदमियों का शिकार बना रहेगा। हम लोग सब कुछ सहने को तयार है, अब सोचिए कि आप हमारी कुछ मदद करेंगे, मर्दों की तरह निकल कर अपने को अन्याई से बचाएंगे, या काईरों की तरह बैठ कर तकदीर को कोस्ते रहेंगे, ऐसा अफसर फिर शायद कभी ने आए, अगर इस वक्त चुके, तो हिंसा और क्रोध को दिल से निकाल डाले, और इश्वर पर अटल विश्वास रखकर धर्म के लिए सब कुछ जहल सके, बोलिए आप क्या मदद कर सकते हैं, कोई आगे नहीं बढ़ता, सन्नाटा चाया रहता है, एका एक शोर मचा, पुलिस, पुलिस आ गई, पुलिस का दर लोगा कॉंस्टेबलों के एक दल के साथ आकर सामने खड़ा हो गया, लोगों ने सहमी वी आखो और धड़कते वी दिलों से उनकी ओर देखा, और चिपने के लिए बिल खोजने लगे, दरोगा जी ने हुकम दिया, मार कर भगा दो इन बदमाशों को, कॉंस्टेबलों ने अपने डंडे संभाले, मगर इसके पहले की वे किसी पर हाथ चलाएं, सभी लोग फुर हो गए, कोई इधर से भागा, कोई उधर से, भगदर मच गई, दस मिनट में वहां गाउं का कोई भी आदमी ने रहा, हाँ, नायक अपने स्थान पर अब भी खड़ा था, और जथा पीछे बैठा हुआ था, केवल कोई चोधरी नायक के समीब बैठे हुए, थिर आँखों से भूमी की ओर ताग रहे थे, दरोगा ने कोई की ओर कठोर आँखों से देख कर कहा, क्यों रे कोदईया, तुने इन बदमाशों को क्यों ठहराया यहां, कोदई ने लाल-लाल आँ पचास साल होम कर दिये थे, वे इस समय एक विशेले सर्प की भाती उनकी आत्मा में लिप्टी हुई थी, कोदई ने अभी कोई जवाब ने दिया था, कि नोहरी पीछे से आकर बोली, क्या लाल पगडी बान कर तुम्हारी जीब एंट गई है, कोदई क्या तुम्हारी फिर कुछ सोचकर और औरत के मुँ लगना अपनी शान के खिलाफ समझ कर कोदई से कुछ बोला, ये कौन सैतान की खाला है कोदई, खुदा का खोफ ने होता, तो इसकी जबान तालू से खीच लेता, बुढिया लाठी टेक कर दरोगा की और घूमती हुई बोली, क्यों आई हैं, कौन हैं? ये वह लोग हैं, जो तुम गरीबों के लिए अपनी जान तक होमने को तयार हैं, तुम उन्हें बदमाश कहते हो, तुम जो घूस के रुपे खाते हो, जुवा खेलते हो, चोरियां करवाते हो, डाके डलवाते हो, भले आदमियों को फसा कर मुठियां और अपने देवताओं की जूतियों पर नाक रगड़ते हो, तुम इन्हें बदमाश कहते हो, नोहरी की तिक्षन बाते सुनकर बहुत से लोग जो इधर उधर दुबग कर बैट गए थे, फिर जमा हो गए, धरोगा ने देखा, भीड बढ़ती जाती है, तो अपना हंटर लेकर उन पर पिल पड़े, लोग फिर तीतर बितर हो गए, एक हंटर नोहरी पर भी पड़ा, उसे ऐसा मालुम हुआ कि कोई चिंगारी सारी पीट पर दोड़ गई, उसकी आँखो तले अंधिरा चा गया, पर अपनी बची हुई शक्ती को एकत्र करके उंचे स्वर में बो कब तक ये मार धार गाली गुपता सहते रहोगे? एक सिपाई ने बुड़िया की गर्दन पकड़कर जोर से धक्का दिया, बुड़िया दो-तिन कदम पर ओंधे मुग गिरने ही वाले थी कि कोदई ने लपक कर उसे संभाल लिया, और बोला, क्या एक दुख्या पर गुस् गुलाम ही क्यों होते? भगवान आदमी इतना निर्दई भी हो सकता है? भला अंग्रेज इस तरह बेदर्दी करें, तो एक बात है, उसका राज है, तुम तो उसके चाकर हो, तुमें राज तो ने मिलेगा, मगर रांड मांड में ही खुश, इन्हे कोई तलब देता जाए, दूसरों की गरदन भी काटने में इने संकोच नहीं, अब दरोगा ने नायक को डाटना शुरू किया, तुम किसके हुकम से इस गाउ में आए? नायक ने शांत भाव से कहा, खुदा के हुकम से, दरोगा, तुम रियाया के अमन में खलल डालते हो, नायक, अगर तुमें उन उनकी हालत बताना, उनके अमन में खलल डालना है, तो बेशक हम उनके अमन में खलल डालते हैं, भागने वालों की कदम एक बार फिर रुख गए, कोदई ने उनकी और निराश आखों से देखकर कापते हुए कहा, भाईयों, इस बखत कई गाउं के आदमी यहां जमा है, द माल डाले जाएं, तो भी कुछने होगा, ये है हमारी इज्जत और आब्रू, थुड़ी है इस जिंदगी पर, समूस थिर भाव से खड़ा हो गया, जैसे बहता हुआ पानी मेंड से रुख गया, भैका धुआ जो लोगों की हिर्दे पर च्छा गया था, एका एक हट गया, उनके चहरे कठोर हो गए, दरोगा ने उनके तेवर देखे, तो तुरंत घोडे पर सवार हो गया, और कोदई को गिरफतार करने का हुकम दिया, दो सिपाईों ने बढ़कर कोदई की बहा पकड़ ली, कोदई ने कहा, घबराते क्यों हो, मैं कहीं भागूंगा नहीं, चलो कहां चलते हो, जो ही कोदई दोनों सिपाईों के साथ चला, उसके दोनों जवान भाई, कई आदमियों के साथ सिपाईों की और लपके की कोदई को उनके हाथों से छीन ले, सभी आदमी निकट आवेश में आकर पुलिस वालों के चारो और जमा हो गए, दरोगा ने कहा, त जान बच्ती नजर नहीं आती है, नमृता से बोला, नायक सहाब, ये लोग फसाद पर आमादा है, इनका नतीजा अच्छा नहीं होगा, नायक ने कहा, नहीं, जब तक इसमें एक आदमी भी यहां रहेगा, आपके उपर कोई हाथ ने उठा सकेगा, आपसे हमारी कोई दु जाया, भाईयो, मैं आपसे कह चुका हूँ, ये न्याय और धर्म की लड़ाई है, और हमें न्याय और धर्म के हत्यार से ही लड़ना है, हमें अपने भाईयों से नहीं लड़ना है, हमें तो किसी से भी नहीं लड़ना है, दरोगा की जगे कोई अंग्रेज होता, तो भी हम उसकी उतनी ही रक्षा करते दरोगा ने कोदई चोधरी को गिरफ्तार किया है मैं उसे चोधरी का सोभाग्य समझता हूँ धन्ने हैं वे लोग जो आजादी की लड़ाई में सजा पाए ये बिगडने या घबराने की बात नहीं है आप लोग हट जाएं और पुलिस को जाने दे दरोगा और सिपाई कोदई को लेकर चले गए लोगों ने जै ध्वनी की भारत माता की जै कोदई ने जवाब दिया राम राम भाईयो राम राम डटे रहना मैदान में घबराने की कोई बात नहीं है भगवान सबका मालिक है दोनों लड़के आँखों में आशू भरे आए और कातर स्वर में बोले हमें क्या कहे जाते हो दादा कोदई ने उन्हें बढ़ावा देते हुए कहा भगवान का भरोसा मत छोड़ना और वह करना जो मर्दों को करना चाहिए भे सारी बुराईयों की जड़ है इसे मन से निकाल डालो फिर कोई तुम्हारा कुछ नहीं कर सकता सत्ते की कभी हार नहीं होती आज पुलिस की सिपाईयों के बीच में कोदई को निर्भेता का जैसा अनुबव हो रहा था वैसा पहले कभी नहुआ था जेल और फांसी उसके लिए आज भे की वस्तु नहीं गोरव की वस्तु हो गई थी सत्ते का प्रतेक्ष रूप आज उसने अपनी आखों की सामने पहली बार देखा मानो वे कभच की भाती उसकी रक्षा कर रहा हो गाम वालों के लिए कोदई का पकड लिया जाना लज्जा जनक मालूम हो रहा था उनकी आखों के सामने उनकी चोधरी इस तरह पकड लिये गए और वे कुछ ने कर सके अब वे मुँ कैसे दिखाए हर एक मुख पर गहरी वेदना जहलक रही थी जैसे गाम लुट गया सहसा नोहरी ने चिला कर कहा अब सब जने खड़े क्या पचता रहे हो देख ली अपनी दूरदशा या अभी कुछ बाकी है आज तुमने देख लिया कि हमारे उपर कानून से नहीं लाठी से राज हो रहा है आज हम इतने बेशरम है कि इतनी दूरदशा होने पर भी कुछ नहीं बोलते हम इतनी स्वार्थी इतने कायर नहीं होते तो इनकी मजाल थी कि हमें कोडों से पीटते जब तक तुम गुलाम बने रहोगे उनकी सेवा टहल करते रहोगे तुमें भूसा चोकर मिलता रहेगा लेकिन जिस दिन तुमने कंधा टेड़ा किया उसी दिन मार पढ़ने लगेगी कब तक इस तरह मार खाते रहोगे कब तक मुर्दों की तरह पड़े गिद्धों से अपने आपको नुचवाते रहोगे अब दिखा दो कि तुम भी जीते जागते हो और तुम्हें भी अपनी इज्जत आबरू का कुछ खयाल है जब इज्जती ने रहे गई तो क्या करोगे खेती बाड़ी करके धर्म कमा कर जी कर क्या करोगे क्या इसलिए जी रहे हो कि तुम्हारे बाल बच्चे इसी तरह लाते खाएं इसी तरह कुछले जाएं छोड़ो एक आयरता आखिर एक दिन खाट पर पड़े-पड़े मर जाओगे क्यों नहीं इस धर्म की लड़ाई में आकर विरों की तरह मरते मैं तो बुड़ी ओरत हूँ लेकिन और कुछ ने कर सकूंगी तो जहां ही लोग सोएंगी वहां जाड़ू तो लगा ही दूंगी इन्हें पंखा तो जलूंगी कोदई का बड़ा लड़का मैकू बोला हमारे जीते जी तुम आ जाओगी काकी हमारे जीवन को धिक्कार है अभी तो हम तुम्हारे बालक जीते हैं मैं चलता हूँ उधर खेती बारी गंगा देखेगा गंगा उसका छोटा भाई था बोला भाईया तुम ये अन्याई करते हो मेरे रहते तुम नहीं जा सकते तुम रहोगे तो ग्रस्ती संभालोगे मुझसे तो कुछ ने होगा मुझे जाने दो मै कू इसे काकी पर छोड़ दो इस तरह हमारी तुमारी लड़ाई होगी जिसे काकी का हुकम हो वह जाए नहरी ने गर्व से मुस्करा कर कहा जो मुझे घूस देगा उसी को जितवाऊंगी मै कू क्या तुम्हारी कचेरी में भी वही घूस चलेगी काकी हमने तो समझा था यहाँ इमान का फैसला होगा नहरी चलो रहने दो मर्ती दाई राज मिला है तो कुछ तो कमालू गंगा हस्ता हुआ बोला मै तुम्हे घूस दूँगा काकी अब की बजार जाऊंगा तो तुम्हारे लिए पूर्वी तमाखू का पत्ता लाऊंगा नहरी तो बस तेरी ही जीत है तू ही जाना मै कू काकी तुम न्याई नहीं कर रही हो नहरी अदालत का फैसला कभी दोनों फरीक ने पसंद किया है कि तुम करोगी गंगा ने नहरी के चरण छुए फिर भाई से गले मिला और बोला कल दादा को कहला भेजना कि मैं जाता हूं एक आदमी ने कहा मेरा भी नाम लिखवा लो भाई सेवाराम सबने जैघोश किया सेवाराम आकर नायक के पास खड़ा हो गया दूसरी अवाज आई मेरा नाम लिख लो भजन सिंग सबने जैघोश किया भजन सिंग जाकर नायक के पास खड़ा हो गया भजन सिंग दस पांच गाउं में पहलवानी के लिए मशूर था ये अपनी चोड़ी छाती ताने सिर उठाए नायक के पास खड़ा हुआ तो जैसे मंडब के नीचे एक नए जीवन का उदय हो गया तुरंती तीसरी अवाज आई मेरा नाम लिखो गूरे ये गाउं का चोकिडार था लोगों ने सिर उठा उठा कर उसे देखा सहसा किसी को विश्वास ने आता था कि घूरे अपना नाम लिखवाएगा बजन सिंग ने हसते वे कहा तुम्हे क्या हुआ है घूरे घूरे ने कहा मुझे वही हुआ है जो तुम्हे हुआ है बीस साल तक गुलामी करते-करते ठक गया फिर आवाज आई मेरा नाम लिखो काले खा वे जमिनदार का सहना था बड़ा ही जाबिर और दबंग फिर लोगों को आश्चरिय हुआ मैकू बोला मालुम होता है हमको लूट-लूट कर घर भर लिया है क्यों? काले खा गंभिर स्वर में बोला क्या जो आदमी भटकता रहे उसे कभी सीधे रास्ते पर ने आने दोगे भाई? अब तक जिसका नमक खाता था उसका हुकुम बजाता था तुमको लूट-लूट कर उसका घर भरता था अब मालुम हुआ कि मैं बड़े भागी मुगालते में पड़ा हुआ था तुम सब भाईयों को मैंने बहुत सताया है अब मुझे माफी दो पांचो रंग रूट एक दूसरे से लिपटते थे उचलते थे, चीखते थे मानो उन्होंने सचमुच सवराजे पा लिया हो और वास्तव में उन्हें सवराजे मिल गया था सवराजे चित की वृति मात्र है जो ही पराधीनता का आतंक दिल से निकल जाता है उसको सवराजे मिल जाता है बेही पराधीनता है निर्भेता ही सवराजे है विवस्था और संग्ठन तो गोण है नायक ने उन सेवकों को संबोधित करके कहा मित्रो आज आप आजादी के सिपाईयों में आ मिले इस पर मैं आपको बधाई देता हूँ आपको मालूम है कि हम किस तरह लड़ाई करने जा रहे हैं आपकी उपर तरह तरह की सक्तियां की जाएंगी मगर याद रखे जिस तरह आज आपने मों और लोब का त्याग कर दिया है उसी तरह हिंसा और क्रोध का भी त्याग कर लीजिए हम धर्म संग्राम में जा रही हैं हमें धर्म के रास्ते पर जमा रहना होगा आप इसके लिए तयार हैं पाँचो ने एक स्वर में कहा तयार हैं नायक ने आशिरवात दिया इश्वर आपकी मदद करे उस सुहावने सुनहले प्रभात में जैसे उमंग घुली हुई थी समीर की हलके हलके जोंकों में प्रकाश की हलकी हलकी किर्णों में उमंग सनी हुई थी लोग जैसे दिवाने हो गए थी, मानो आजादी की देवी उन्हें अपनी और बुला रही हो, वही खेत खलियान है, वही बाग बगीचे है, वही इस्तरी पुरुष है, पर आज की प्रभात में जो आशिरवाद है, जो वर्दान है, जो विभूती है, वे और कभी न थी, वह लोगों की मस्तानी आवाजों से आकाश गुंज उठा, नई सैनिकों की विदाई, उनकी रमनियों का कातर धहरिये, माता पिता का आदर गर्व, सैनिकों की परित्याक्या दर्शे लोगों को मस्त किये देता था, सहसा नोहरी लाठी टेकती हुई आकर खड़ी हो गई, काकी हमें आशिरवाद दो, नोहरी मैं तुम्हारे साथ चलते हुँ बेटा, कितना आशिरवाद लोगे, कई आदमियों ने एक स्वर से कहा, काकी तुम चली जाओगी, तो यहां कौन रहेगा, नोहरी ने शुब कामना से भरेवे स्वर में कहा, भाया, जाने की तो अब दि इतने बालक हैं, इनकी सेवा से मेरी मुकत बन जाएगी, भगवान करे तुम लोगों के सुधी नाए, और मैं अपने जिंदगी में तुम्हारा सुख देख लूँ, यह कहते वे नोहरी ने सब को आशिरवाद दिया, और नाएक के पास जाकर खड़ी हो गई, लोग खड़ वे है था कि हम सारे जहां में फर्द थे, एक दिन यहे है कि हम सा बेहया कोई नहीं नोहरी के पाउं जमीन पर नपढ़ते थे, मानों विमान पर बैठी वी स्वर्ग जा रही हो, और इनी पंक्तियों के साथ कहानी यहीं पर समाप्त हो जाती है, और हम देख सकते हैं किस तरह से गाउं के लोगों में सत्या ग्रह के लिए जोश था, उत्सा था, हाला कि उनके मन में जो जोश है, उत्सा है, वो इतना गहरा है, और आजादी प्राप्त करने की ललक इतनी गहरी है, कि वो कुछ ना कुछ तो उन बालकों के लिए कर लेगी, उन सत्यागरियों के लिए कर ही लेगी, किसी ना किसी रूप में अपनी सेवा, अपना योगदान दे देगी. और हम सभी जानते हैं, प्रेमचन जी ने ये कहानी जिस समय लिखी, उस समय भारत की यही दशा थी, और लोगों को प्रेरित करना, जागरू करना एक बहुत बड़ी चुनोती थी. प्रेमचन की कहानीों को पढ़ करने जाने कितने ही लोग प्रेरित हुए और आजादी की लड़ाई में भाग लिया. और यही एक सच्चे लेखक का दाइतु होता है, कर्तवे होता है कि वो अपने समाज में, अपने देश में योगदान दे सके. प्रेमचन जी ने अपनी सरकारी नोकरी का त्याग कर दिया और किस तरह से अपनी लेखनी के मात्यम से वो एक क्रां लोगों के मन में वो जोश, वो उत्सा, वो चिंगारी जगा पाए. और साथ ही उनके कहानी लेखन में एक जादू था, जो लोगों को अपनी कहानी से बांदी रखता था. कहानी लिख देना मात्र एक योगदान हम नहीं कह सकते, लेकिन उन कहानियों को लोग पढ़ें और पढ़ने के बाद उससे प्रभावित भी हों. तो ये उनकी लेखन चैली थी. उनकी कहानी कला थी और यही एक सच्चे लेखक का गुण होता है, जो कि प्रेमचंज में हर तरीके से हम देख सकते हैं, मैसूस कर सकते हैं. इतने दिनों के बाद ये कहानी आज की संदर्व में हम किसी ना किसी रूप में, एपरतेक्ष रूप में देख सकते हैं. आज हम अंगरेजों के गुलाम नहीं हैं, लेकिन किसी ना किसी तरीके से बहुत सारी प्राधीनता हमारे मन पे, हमारे समाज पे, किसी ना किसी रूप में मौझूद हैं. इस कहानी को पढ़ते समय, आज आज भी हमें लगा जैसे हम उसी दोर में मौजूद हैं, जिस दोर में ये कहानी लिखी गई हैं।